हेलो फ्रेंड्स जम्षिद इंग्लिश जून की तरफ से मैं मोहम्मद जम्षिद आज मैं आपको मस्ट बी के यूज के बारे में बताऊंगा मस्ट बी का यूज पूरी संभावना के लिए किया जाता है एक्जांपल है मिजान मस्ट बे अट होम मिजान को घर पर होना चाहिए मिजान जरूर घर पर होना चाहिए मिजान को घर पर ही होना चाहिए मिजान घर पर होगा मिजान जरूर घर पर होगा, मिजान घर पर ही होगा, मिजान should be at home, मिजान को घर पर होना चाहिए, should be के इस sentence में मिजान के घर पर होने का अंदाजा कम उमीद के साथ लगाया गया है, मस्ट बी का यूज कानुन नियम या निर्देश के पालन के लिए किया जाता है, एक्जाम्पल है, करमचारियों को आट बजे तक अपने काम पर होना चाहिए, मस्ट बी के कुछ एक्जाम्पल्स हैं, इसके पीछे कोई वजा जरूर होनी चाहिए, मुझे यकीन है कि या जरूर तुम्हारी गलती होगी, मुझे पता है कि या तुम्हारा नहीं होगा, यू मस्ट बी वेरी एक्साइटेड, तुम्हे काफी जोश में होना चाहिए, यू मस्ट बी सोहन्स मादर, आप जरूर सोहन की मा होंगी, आपके लिए एक मुश्किल वाक्त होना चाहिए, यू मस्ट बी आप स्टेयर्स, उसे उपर होना चाहिए, यू मस्ट बी 30,000 पीपल इन इस स्टेडियम, इस स्टेडियम में 30,000 लोग जरूर होंगे, इट मस्ट बी ट्रू, या सच होना चाहिए, यू मस्ट बी दा बाथ डे गॉर्ल, आप जरूर बड़े वाली लड़की होंगे, यहां से पैदल दूरी के अंदर कम से कम एक अस्पताल जरूर होना चाहिए, या आपके लिए अजीब सा होना चाहिए, यू मस्ट बी अपने होशो हवास में नहीं होगे, इस विवाद को सुल्जाने का कोई तरीका होना चाहिए, उसे दिल्ली में कहीं किसी जगह होना चाहिए, कुछ ऐसा होना चाहिए, जिसमें तुम माहिर हो, इस मशीन में जरूर कोई गडबड होगी, the problem must be somewhere else, दिकत कहीं और होनी चाहिए, I understand this must be very weird for you, मैं समझता हूँ कि यह आपके लिए बहुत अजीब होना चाहिए, you must be fairly familiar with all this area, तुम इस पूरे इलागे से काफी हद तक वाकिफ होना चाहिए, मैं समझता हूँ, इस आपके खूरे लिए, आपके लिए समय के वाकिफ होना चाहिए, जर इस इस बेख होना चाहिए, झाल झाल